नमस्कार, मैं हूं आनंद कुमार। स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। Competition Community का खास CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित मोबाइल कोर्स लॉन्च हो चुका है। इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से आप देश के किसी भी कोने में बैठकर कहीं से भी CGPSC या फिर व्यापम की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं। इस मोबाइल कोर्स की खास बात यह है कि इस मोबाइल कोर्स में आपको मिलेंगे CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित 200 से अधिक वीडियो लेक्चर्स। इसके साथ ही यहाँ आपको मिल रहा है online study मटेरियल, वो भी 3000 से अधिक विशाल प्रश्नों के संग्रह के साथ। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन की क्या होगी खास बात, सुनिए सत्येंद्र सर से।
हेलो दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र सिंह और मैं यहां पर आपको छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन पढ़ाऊंगा और इस सब्जेक्ट में आपको मेरे साथ यहां पर भारतीय विषयों की जो मूल अवधारणा है उसको किस प्रकार से यहां पर इंप्लीमेंट करें छत्तीसगढ़ सब्जेक्ट पे, छत्तीसगढ़ विषय में, ये आपको पता चलेगा। और आपका जो कॉन्सेप्ट है, आपकी जो अवधारणा है वो जीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट तक कैसे बनेगी, हम इस पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आपको छत्तीसगढ़ से संबंधित जो फैक्ट्स हैं उसको कैसे याद रखा जाए, हम इस पर भी बात करेंगे। हेलो एवरीवन, मिट्टी यानी कि SOIL के इस अगले कड़ी में हम ये देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में मिट्टी को कितने प्रकार है। तो हम देखते हैं छत्तीसगढ़ में कुल पांच प्रकार की मिट्टियां, काली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, लाल दोमट एंड लाल रेतीली। ऐसा हम लोगों ने पिछले वीडियो में बाइफरकेट कर लिया था। अब बात यहाँ पर यह है कि इन जो पांचों मिट्टियों में इसमें डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आएंगे और इस मिस्ट्री को हमने एक सुलझाने का प्रयास किया हुआ है। इसके पहले हम दो अवधारणाओं पर बात कर लेते हैं। पहली अवधारणा ये होगी कि जो SOIL पार्टिकल्स होंगे, जो मिट्टी के कण होंगे, वो उनका साइज, उनका आकार क्या होगा, और दूसरा हम पीएच मान। इन दोनों आधारों पर हम चीजों को बहुत अच्छे से क्या कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम समझते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ SOIL, यानी कि जो SOIL होती है, यानी कि जो मिट्टी होती है, मुख्यतः तीन प्रकार के कणों से मिलकर बनी होती है। पहली सैंड, दूसरी सिल्ट और तीसरी क्ले। अगर मैं SOIL पार्टिकल के आकार की बात करूं तो सैंड का आकार काफी बड़ा होगा, उससे छोटा टूटकर सिल्ट बनता है और सिल्ट से टूटकर क्या होगा, क्ले होगा। यानी कि सारी जितनी भी मिट्टी हम ये पांचों के पांच देखेंगे उनमें ये तीनों पार्टिकल्स की कहीं ना कहीं अधिकता होगी और कहीं ना कहीं कमी होगी। तो पॉइंट ये है कि ये देखिए SOIL पार्टिकल, तो सबसे SOIL पार्टिकल किसमें क्ले की मात्रा ज्यादा होगी, तो यहां पर काली मिट्टी में ज्यादा होगी, काली मिट्टी से थोड़ा सा कम बट लाल पीली मिट्टी से ज्यादा क्ले की मात्रा किसमें होगी, लाल दोमट मिट्टी में होगी। लाल पीली मिट्टी, लाल रेतीली मिट्टी, रेत और लेटेराइट मिट्टी, यानी लेटेराइट मतलब मुरुम और लाल रेतीली मतलब जिसमें रेत की मात्रा, मतलब रेत की मात्रा से भी बड़ी पार्टिकल्स लेटेराइट मिट्टी में आ जाती है। तो इस प्रकार से अगर SOIL पार्टिकल के आधार पर मिट्टियों को क्रम में जमाइए, अगर क्वेश्चन आता है तो आप काली मिट्टी के बाद लाल दोमट मिट्टी, फिर लाल पीली मिट्टी, लाल रेतीली मिट्टी, लाल रेटेलाइट मिट्टी। तो ये वाले कॉलम को आप यहीं पे क्लियर कर लीजिए कि सैंड, सिल्ट और क्ले के आधार पर ही एक मिट्टी का कॉम्बिनेशन होता है।
ठीक, जैसे कि पिछले वीडियोस में हमने देखा था कि एक चट्टान जो होता है, चट्टान टूट के गुलास में यानी पेबल्स बनते हैं, पेबल्स के बाद वो बजरी में आते हैं और बजरी के बाद जो नेक्स्ट फॉर्मेशन होता है सैंड, सैंड के बाद सिल्ट और सिल्ट के बाद क्ले, तो वो ये तीन है, करेक्ट। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं हम लोग पीएच मान में। पीएच मान का मतलब आप लोग सब जानते हैं, इसके आधार पर ही हम लोग किसी भी मिट्टी की अम्लीयता एवं क्षारीयता यानी बेसिक एवं आपकी उसकी एसिड प्रॉपर्टी के बारे में पता करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अम्ल यानी एसिडिक नेचर और बेसिक नेचर के बीच क्या है। तो देखिएगा, कोई मिट्टी अगर अम्लीय होगी तो वह भुरभुरी होगी, कोई मिट्टी क्षारीय होगी तो चिपचिपी होगी। ये चीज को ध्यान रखिएगा। देखते हैं आगे कैसे होगा। ठीक, अम्लीय मिट्टी कहाँ पाया जाएगा? तो अम्लीय मिट्टी वहाँ मैक्सिमम पाया जाएगा जहाँ पर रेनफॉल ज्यादा होगा इवोपरेशन से। इसका मतलब आप समझिए, रेनफॉल हुआ, पानी गिरा, रेनफॉल होता है, पानी गिरता है, पानी गिरने के साथ ही साथ जो मिट्टी की ऊपरी लेयर में, मिट्टी के ऊपरी लेयर में जो बेसिक नेचर की चीजें या बेसिक ह्यूमस या मिनरल्स होते हैं, ठीक, ह्यूमस जो होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं, यानी ह्यूमस या मिनरल्स होते हैं वो पानी के साथ मिट्टी की नीची लेयर में चली जाती है। ठीक, यानी ऊपर के लेयर में एल्युमिनियम एवं आयरन ही बच जाता है, बट ये सिलिका की मात्रा जमीन के नीचे चली जाती है, यानी कि क्षार तत्व नीचे चले जाते हैं। अब बारिश हो रही है तो बारिश का जो नेचर होता है वो एसिड होता है, यानी कि वहाँ पर की जो मिट्टियाँ होती है वो एसिडिक नेचर शो करने लगती है, और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, लीचिंग कहते हैं। रेनफॉल ज्यादा होगा, इवोपरेशन कम होगा, यानी कि इवोपरेशन तो हो रहा है साथ ही साथ, बट रेनफॉल यानी कि वर्षा वहाँ पर ज्यादा हो जा रही है तो इवोपरेशन की मात्रा कम हो जाती है, जिसके कारण यहाँ पे ह्यूमस एवं न्यूट्रिशन नीचे चले जाता है और ये प्रोसेस कहलाता है लीचिंग। ये मैंने लिखा है soil plus rainfall equal to acid वहाँ पे बढ़ जाता है। वाटर एब्जॉर्प्शन लो होता है, ठीक, इनमें कण क्या होते हैं, बड़े कण होते हैं, बड़े कण होते हैं जस्ट लाइक सैंड, और सैंड से भी बड़े कण यानी कि थोड़े से ये मुर्मी होते हैं, ठीक, इस कारण ये वाटर को कंजर्व नहीं कर पाते, यानी वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाते। जिस प्रकार से अगर मैं बात करूं, एक रेत है और एक आटा है, ठीक, तो रेत में पानी जो अगर हम लोग गिराते हैं तो वो बहुत ही इजी तरीके से फ्लो हो जाएगा, बट आटे में क्या होगा, पानी रुक जाएगा। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो रेत की तरह है, यानी कि वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जो होगी वो लो होगी। अगर वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी अगर लो होगी तो इसमें किसी भी प्रकार का फसल उगाया जाएगा तो उसके लिए सिंचाई की आवश्यकता होगी, यानी इरिगेशन की आवश्यकता जरूर होगी, ठीक। और यहाँ पे मैक्सिमम हम खरीफ फसल क्या करते हैं, उगाते हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ में जो लाल पीली मिट्टी, लाल दोमट मिट्टी, लाल रेतीली मिट्टी एवं लेटेराइट मिट्टी जो है वो अम्लीय मिट्टियाँ हैं। यहाँ पर मैंने बात किया हुआ है अम्लीयता एवं क्षारीयता के आधार पर। सबसे ज्यादा अम्लीय की बात करें तो लेटेराइट मिट्टी, फिर लाल रेतीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी जो है अम्लीय एवं क्षारीय दोनों नेचर शो करता भी हम देखेंगे। लाल दोमट मिट्टी यहाँ पर भी अम्लीय क्षारीय, काली मिट्टी जो होगी वो क्षारीय होगी। तो आइए देखते हैं क्षार के बारे में। तो क्षार एक ऐसा क्षारी मिट्टी जो होगी वो चिपचिपी होगी, यानी कि वो बेसिक नेचर की होगी। वो एक ऐसे क्षेत्रों पर इस मिट्टी का निर्माण होता है जहां पर इवोपरेशन जो होगा वो ज्यादा होगा। अगर इवोपरेशन ज्यादा होगा और रेनफॉल क्या होगा, कम होगा, यानी कि वो क्षेत्र क्या कहलाया, सूखा कहलाया। अब इसमें क्या होता है, इसमें केशिकत्व का नेचर होता है, यानी कैपिलरीली प्रोसेस होता है, यानी कि जमीन के नीचे जो न्यूट्रिशन या जो ह्यूमस होते हैं वो इवोपरेशन के दौरान, किसके दौरान, इवोपरेशन या वाष्पीकरण के दौरान नीचे के जो ह्यूमस कंटेंट होते हैं वो पानी के साथ ऊपरी लेयर में आ जाते हैं और पानी क्या होती है, वाष्पीकृत हो जाती है, लेकिन जो न्यूट्रिशन या जो ह्यूमस होते हैं मिट्टी के ऊपर के लेयर्स में क्या होते हैं, जम जाते हैं, जिसके कारण मिट्टी को पर्याप्त मात्रा में ह्यूमस एवं न्यूट्रिशन मिलता है। लेकिन कंडीशन क्या है यहाँ पर, पानी की यानी कि रेनफॉल की मात्रा कम है, ठीक। तो ये जो मिट्टियां हैं वो तो क्षारी हैं, लेकिन साथ ही साथ ये कौन सी मिट्टियां हैं, ये उपजाऊ मिट्टियां भी हैं। छत्तीसगढ़ में इस प्रकार की जो मिट्टियां पाई जाती है वो है काली मिट्टी। तो काली मिट्टी का क्षेत्र ऐसा होगा जहां पर रेनफॉल कम होगा, यानी कि रेन शेडो एरिया, ठीक, रेनफॉल कम होगा यानी कि वाष्पीकरण वहां पे ज्यादा होगा, ह्यूमस एवं आपका न्यूट्रिशन जो होगा अपर लेयर में आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर केशिकत्व का नेचर पाया जाएगा। बेसिक जो इसका नेचर होगा, वाटर एब्जॉर्प्शन क्या होता है इसमें हाई होता है, वाटर एब्जॉर्प्शन हाई होता है मतलब वाटर को एब्जॉर्ब करने की क्षमता इसमें ज्यादा होगी, इसलिए जब इसमें कोई फसल लगाया जाएगा तो इसमें इरिगेशन की आवश्यकता नहीं होगी, अर्थात इसमें आपको रेनफॉल की आवश्यकता नहीं होगी। अब रेनफॉल की आवश्यकता नहीं होगी, इसका मतलब याद रखेंगे यहाँ पे हम रबी क्रॉप यानी कि जो ठंड में जो फसल उगाया जाएगा वो यहाँ पर लगाया जाएगा, ठीक, यानी ठंड के जो फसल्स होंगे, ठंड के जो क्रॉप्स होंगे वो हमें क्षारीय मिट्टी में उगाए जाते हैं, क्षारीय मिट्टी में उगाए जाते हैं। चना हो गया, मटर हो गया, तिलहन हो गया, और जो आपके गन्ने हो गए, कपास हो गए, वो सब काली मिट्टी में उगते हैं। इसके साथ ध्यान और रखेंगे कि ये जो मैंने बताया water absorption is high, water absorption and water absorption is low is directly related to soil particles structure, directly related to soil particle structure. That means अगर वाटर वहां पे रुक रहा है मतलब वहां पे क्ले की मात्रा ज्यादा है, अगर वहां पे वाटर नहीं रुक रहा है मतलब सैंड की मात्रा ज्यादा है। इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। यानी कि क्षारीय मिट्टी यानी कि जो काली मिट्टी होगी उसमें क्ले की मात्रा ज्यादा होगी, यानी कि क्ले की मात्रा सबसे ज्यादा इसमें होगी, लाल दोमट में थोड़ी सी कम होगी बट रेत से ज्यादा होगी, लाल पीली मिट्टी में रेत की मात्रा ज्यादा होगी एज कंपेयर टू क्ले, लाल रेतीली में तो रेत तो ज्यादा होगा ही होगा, लेटराइट में तो वो रेत भी बड़े स्ट्रक्चर में बदल जाता है, ठीक। तो जिस प्रकार से आपने देखा क्ले यानी कि ह्यूमस कंटेंट, ह्यूमस कंटेंट के साथ ही साथ आप क्ले की मात्रा, वाटर एब्जॉर्प्शन, तो ये वाला जो एरिया होता है, ये वाला जो एरिया होता है यहां पर ये फर्टिलिटी ज्यादा होगी as compare to this soil, इसलिए मैंने फर्टिलिटी का ग्राफ ऐसा बनाया, ठीक। ह्यूमस न्यूट्रिशन का ग्राफ ऐसा बनाया क्योंकि यहां पर ह्यूमस न्यूट्रिशन ज्यादा होगा। अम्लीयता एवं क्षारीयता का ग्राफ मैंने ऐसा बनाया, ठीक।
लेटराइट लाल रेतीली लाल पीली मिट्टी कहां पे? आर्द्र जलवायु यानी आर्द्र क्लाइमेट, यानी कि कौन सा? वेट क्लाइमेट में, और ये आपका ड्राई क्लाइमेट में, करेक्ट। क्योंकि ड्राई क्लाइमेट होगा, पानी कम गिरेगा, पानी कम गिरेगा तो क्या होगा? वाष्पीकरण ज्यादा होगा, वाष्पीकरण ज्यादा होगा तो ह्यूमस एवं न्यूट्रिशन ऊपर आएंगे, जिससे उनकी फर्टिलिटी क्या होगी? बढ़ जाएगी। तो इसके बाद हम देखते हैं अब काली मिट्टी एवं लेटराइट मिट्टी के बारे में। तो यहीं पर आप ध्यान रख लीजिएगा कि जो क्षारी मिट्टी है, तो क्षारी मिट्टी हम यहां पर बात करेंगे ब्लैक SOIL के बारे में, और जो अम्लीय मिट्टी होगा वह होगी हमारी कौन सी? लेटराइट मिट्टी। तो आइए देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में काली मिट्टी एवं लेटराइट मिट्टी का कैसा वितरण है और कौन-कौन से फसल उसमें उगाए जाते हैं। काली मिट्टी के बारे में, तो ये जो काली मिट्टी होती है वो बेसाल्टिक जो लावा चट्टानें होती है उनके अपरदन से बनती है। पहला चीज बेसाल्टिक यानी कि लावा अपरदित चट्टानों से हमारी काली मिट्टी बनती है। काली मिट्टी जो होगी यह एक क्षारीय मिट्टी होगी, जैसे कि मैंने पहले डिस्कस किया, और इसका जो पीएच मान होगा सात से बाद होगा, यानी कि 7.6 या 7.8 के समथिंग आप एग्जांपल ले सकते हैं। तीसरा, ये उपजाऊ होगी, यानी छत्तीसगढ़ की सबसे ज्यादा उपजाऊ मिट्टी हम काली मिट्टी को मानते हैं। और ध्यान रखेंगे इसमें नाइट्रोजन ह्यूमस कंटेंट ज्यादा होंगे, जिस तरह से मैंने बोला कैपिलरी का प्रोसेस यानी केशितत्व का प्रोसेस होता है, इस कारण यह उपजाऊ होती है। तो सबसे ज्यादा उपजाऊ मिट्टी जो अगर मैं बोलूंगा तो वो क्या होगा? काली मिट्टी होगा। और काली मिट्टी के बाद जो उपजाऊ मिट्टी होगी वो मेरी होगी लाल पीली मिट्टी या लाल दोमट मिट्टी, करेक्ट। उसके बाद हम बात करते हैं इसमें जो मेरा काला रंग होता है वह होता है फेरिक टाइटेनियम के कारण। किसके कारण? फेरिक टाइटेनियम के कारण काली मिट्टी का रंग क्या होता है? काला होता है। उसके पश्चात हम देखते हैं यहां पर कि ये जो हमारी काली मिट्टी होती है इसमें क्ले की मात्रा, देखिए यहां पर ये क्ले की मात्रा सबसे ज्यादा होती है, क्ले की मात्रा ज्यादा होती है, लगभग 50 टू 60% क्ले की मात्रा इसमें क्या होगी? ज्यादा होगी, यानी कि पूरे SOIL कंटेंट में क्ले की मात्रा 50 टू 60% होगी। और जब यहाँ पे सूखा पड़ता है और जब पानी की कमी होती है तो इसमें क्या हो जाती है? दरारें पड़ जाती है। और दरारें पड़ने के साथ ही साथ ये इस मिट्टी के लिए ही प्रॉफिटेबल, लाभदायक है, क्योंकि सूर्य की रोशनी, हवा और ये सारी चीजें इस मिट्टी में अंदर तक जाती है, जिसके कारण इसकी फर्टिलिटी और ज्यादा क्या होती है? विकसित होती है। तो चलिए आइए देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में इसका वितरण कहां कहां पर और इसमें कौन कौन से फसल उगाए जा सकते हैं। काली मिट्टी का मुख्य विस्तार मुंगेली, पंडरिया, कवर्धा एवं राजनांदगांव इसके फैलाव वाले मुख्य क्षेत्र हैं। फसल गेहूं, चना, कपास, दालें, तिलहन, सोयाबीन एवं धान की फसल इसमें आमतौर पर होती है। छत्तीसगढ़ में इसे स्थानीय नाम से कन्हारी मिट्टी भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, कन्हारी मिट्टी भी कहते हैं, साथ ही साथ इसे भर्री भी कहा जाता है और रेगुर SOIL भी कहा जाता है तथा कपासी मिट्टी भी कहा जाता है। और ये एक क्षारीय मृदा है, इसका कॉन्सेप्ट एकदम अलग रखेंगे, यह एक क्षारीय मृदा है। इसके पश्चात हम लोग देखते हैं लेटेराइट मिट्टी के बारे में। आइए तो लेटेराइट मिट्टी के बारे में देखते हैं। और लेटेराइट मिट्टी जो है मेरी वो कौन सी मिट्टी है, पहला पॉइंट तो ध्यान रखेंगे, यह एक मेरी अम्लीय मिट्टी है। ठीक, कौन सी मिट्टी है? अम्लीय मिट्टी है। काली मिट्टी का जो रंग था वो फेरिक टाइटेनियम के कारण होता है और लाल यानी कि लेटेराइट मिट्टी का जो रंग होता है वो फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है।
ठीक, फेरिक ऑक्साइड के कारण इसका रंग क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा। इसमें किसकी प्रोसेस होगी, इसमें लीचिंग का प्रोसेस होता है। लीचिंग की प्रोसेस होने के कारण इस मिट्टी के ऊपरी लेयर पर एल्युमिनियम एवं आयरन का जो तत्व होता है वह बच जाता है, लेकिन सिलिका का जो तत्व होता है वो क्या हो जाता है, मिट्टी के नीचे चला जाता है, जिससे कि जो ऊपर वाला क्षेत्र होता है यानी मिट्टी का जो ऊपर वाला सरफेस होता है वो उपजाऊ नहीं हो पाता, जिसके कारण जो ये मेरी लेटेराइट मृदा है ये कृषि के लिए अनुपयुक्त है, यानी कि ये यूजफुल नहीं है किसके लिए, कृषि के लिए। और इसका जो पीएच मान है वो 5.2 होता है तथा इसमें सैंड की मात्रा ज्यादा होगी या क्ले की मात्रा क्या होगी, इसमें कम होगी। इसमें water capacity, water resistance capacity क्या होती है, काफी कम होती है, इसलिए इसमें इरिगेशन की आवश्यकता ज्यादा होती है। और ये खरीफ फसलों के लिए या खरीफ फसलों में जो मोटे अनाज होते हैं उनके लिए काफी, खरीफ सीजन में जो मोटे अनाज होते हैं उनके लिए काफी उपयुक्त होती है लेटेराइट मृदा। अब लेटेराइट मृदा की बात करते हैं। लेटेराइट मृदा का जो रंग होता है वह लाल गेरुआ या लाल भूरा होता है और यह मुरुम के आकार का या मुरुम जैसा दिखता है, इसलिए इसे मुरुम मिट्टी भी कहा जाता है। और छत्तीसगढ़ी में इसे मुर्मी, मुर्मी के साथ साथ इसे भाटा मिट्टी भी कहा जाता है। यानी लेटेराइट मिट्टी को हमने क्या बोला, भाटा मिट्टी बोला। काली मिट्टी को हमने क्या बोला था, कन्हारी मिट्टी बोला था। साथ ही साथ ये ध्यान रखेंगे इसका प्रयोग बागवानी फसलों के लिए लाइक टमाटर, चाय, आलू के लिए किया जाता है। साथ ही साथ इसका निर्माण भवन निर्माण से संबंधित जो मटेरियल बनाए जाते हैं उसके लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है एवं बागवानी फसलों के साथ साथ इसका प्रयोग ईंट निर्माण में भी यह मिट्टी प्रयुक्त होती है। यानी ईंट का रंग जैसा होता है उसी टाइप का जो रंग या जो कलर होता है वो हमारी इस लेटेराइट मृदा का होता है। तो चलिए आइए देखते हैं इसका विस्तार छत्तीसगढ़ में कहां कहां पर है और इसमें कौन कौन से फसल उगाए जाते हैं। लेटेराइट मृदा का विस्तार सरगुजा, जशपुर, दुर्ग, बेमेतरा, रायपुर, तेलगा आदि में है। इसमें फसल जो होते हैं मोटे अनाज, ज्वार, बाजरा एवं आलू के लिए काफी ज्यादा उपयुक्त होता है। इस प्रकार से हमने मिट्टी के चैप्टर को देखा और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें हम लाल पीली मिट्टी, लाल दोमट मिट्टी एवं लाल रेतीली मिट्टी के बारे में देखते हैं। आशा करता हूं कि आपको यह टॉपिक काफी अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।
तो फिर देर किस बात की, अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें www.competitioncommunity.com। इसके अलावा इस मोबाइल कोर्स से जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन दिए गए नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। और हाँ, इसके अलावा आप एक डेट और सेट कीजिए, 22 दिसंबर 2019, इस दिन से लॉन्च होने वाला है एफटीआर यानी कि फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों तक शेयर करें और हमारे वीडियोस को लाइक करें।